Hello guys, welcome to my YouTube channel. तो आज मैं आप सभी को ICAR UG 2021 की एक्सपेक्टेड कट ऑफ बताऊंगा और ये मैं पिछले साल की कट ऑफ से इस बार का कट ऑफ रिलेट करके मैं प्रेडिक्ट करूंगा। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं कि 2020 में क्या कट ऑफ रही थी। तो ICAR UG 2020 में जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस की कट ऑफ लगभग राउंड थ्री तक जाते जाते 320 से 330 मार्क्स के अप्रॉक्स थी। इसमें मैं ओबीसी और ईडब्ल्यूएस को जनरल के साथ इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि ICAR के ऑल इंडिया कोटा में जो स्टेट एग्रीकल्चरल यूनिवर्सिटीज़ होती हैं उनमें कोई रिजर्वेशन नहीं दिया जाता है इन दो इन दो कैटेगरी को। जहाँ तक बात है सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ की, वहाँ ओबीसी और ईडब्ल्यूएस का रिजर्वेशन होता है। तो लगभग लगभग जितना जनरल का कट ऑफ जाता है उतना ही इन दोनों कैटेगरी का भी कट ऑफ जाता है। तो मान के चलते हैं अगर पिछला साल लगभग जो मार्क्स थे हमारे वो 330 तक आपको कॉलेज अलॉट हुआ है, तो वहाँ पर जो रैंक बनी थी वो लगभग आपको 12,000 के अप्रॉक्स में रैंक थी। तो अब आपके मन में एक सवाल उठ रहा होगा कि ना अभी आपको आपकी ICAR UG की रैंक पता चली है और ना ही आपको ICAR UG के मार्क्स पता चले हैं, आपको तो बस आपकी परसेंटाइल पता है। तो दोस्त, मैंने आपको पिछले वीडियोस में आपको अपने परसेंटाइल से आपको अपनी एक्सपेक्टेड रैंक कैसे कैलकुलेट करनी है उसका फार्मूला मैंने आपको बता दिया है। तो उस अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, आप उस वीडियो को एक बार देख लेंगे तो आपको आपकी एक्सपेक्टेड रैंक पता चल जाएगी। तो उसके हिसाब से अगर आपकी रैंक बारह हज़ार के अंदर आ रही है तो आपको कम से कम BSc honours agriculture, BSc honours horticulture या बीएससी ऑनर्स फॉरेस्ट्री, ये तीन डिग्रीज़ में से कोई भी एक डिग्री ICAR की अलॉट हो सकती है। ये पिछले साल के डेटा के अकॉर्डिंग है। ICAR में वैसे तो बहुत सारी डिग्रियां हैं, लेकिन मैंने आपको इन तीन के बारे में इसलिए बताया क्योंकि इनका कट ऑफ हाई जाता है। बाकी सारी जो डिग्रीज़ हैं उन वो बहुत अनप्रेडिक्टेबल है। जैसे कि मैं एक एग्जांपल ले लेता हूँ कि बीटेक एग्रीकल्चरल इंजीनियरिंग, इसका पिछले साल का कट ऑफ लगभग 50 के रैंक तक चला गया था क्योंकि बच्चे ने बच्चों ने बहुत सारे सीट छोड़ दिए थे। तो बाकी सारी डिग्रियाँ बहुत अनप्रेडिक्टेबल हैं, तो उन सब का तो आपको चॉइस filling के बाद ही पता चलेगा कि आपको सीट मिलती है या नहीं मिलती है। तो लगभग लगभग 1200 से 1300 सीट्स हैं और कट ऑफ बारह हज़ार जा रही है। तो इसका साफ साफ सा मतलब यही है कि बच्चे कुछ सीट्स छोड़ रहे हैं। तो मैं आपको भी पर्सनली यही रिकमेंड करूंगा कि आप कम से कम counselling में ज़रूर बैठें, ताकि अगर आपको एक सीट मिलनी होगी तो आपको मिल जाएगी, क्योंकि बीच के बच्चे बहुत सीट छोड़ते भी हैं। जितना इम्पोर्टेंट एग्ज़ाम में अच्छे मार्क्स लाना होता है उतना ही इम्पोर्टेंट आपकी counselling भी होती है। उस counselling में भी आपका सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट जो होता है वो आपकी चॉइस filling होती है। हो सकता है आपसे ज़्यादा रैंक वाले स्टूडेंट को भी आपसे बेटर यूनिवर्सिटी मिल जाए और आपकी रैंक अच्छी है फिर भी आपको अच्छी यूनिवर्सिटी ना मिले। तो इसमें सबसे इम्पोर्टेंट रोल जो प्ले करती है वो आपकी है चॉइस filling. तो इस चॉइस filling को समझने के लिए आप मेरे चैनल से जुड़े रहें। अगला वीडियो मैं चॉइस filling पे आपके लिए लेकर के आऊँगा।
तब तक के लिए स्टे ट्यून्ड और आप सभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मैं आपके लिए और वीडियोस लाता रहूँ।